हम सब के मन को अगर जोड़ दिया जाए, हम सब के मन को अगर जोड़ दिया जाए, उसकी जो टोटल एनर्जी बनेगी वो हमारे घर की एनर्जी है, हमारे ऑफिस की एनर्जी है, हमारे शहर की एनर्जी है। It's like a pond of water. Suppose आपके घर में पाँच लोग हैं, ठीक है, अभी इसको सिंपल एग्जांपल लेते हैं सिर्फ पाँच लोगों पर, फिर इसको देखेंगे बड़े लेवल पर। अगर आप पाँच लोग एक घर में रहते हैं और आप पाँच लोग एक ग्लास पानी का रोज डालते हैं और एक तालाब बन रहा है, तो वो तालाब किस चीज का बन रहा है?
पानी का।
पानी का। वो तालाब का पानी की क्वालिटी क्या है? Quality of the five glasses of water.
हम्म।
तो पाँच लोग रोज एक ग्लास पानी डालते हैं, उससे वो तालाब बनता है। सारा दिन में क्या हो रहा है, आप उसमें एक ग्लास पानी डालते भी हैं और आप उस तालाब से सारा दिन पानी पीते भी हैं।
हम्म।
ये दोनों काम हो रहे हैं। आप उस तालाब में पानी डालते भी हैं, आप उस तालाब से पानी पीते भी हैं।
पीते भी।
पाँच लोग रोज पानी डालते हैं, रोज पानी पीते हैं। आज आप वन पर्सन ने उस तालाब में पानी नहीं डाला, दूध डाला।
हम्म।
क्या तालाब की क्वालिटी में थोड़ा सा चेंज आएगा?
आएगा ना।
आएगा ना। अब वो पानी plus point zero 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 one percent भी कहें मिल्क है। दूध डाला कितने लोगों ने?
एक।
एक ने। पिएँगे कितने लोग वो?
पाँच।
पाँच। सी द डिफरेंस. अब एक जना उसमें दूध डालेगा, लेकिन वो जो चेंज हो गया है वो लिक्विड जो उस तालाब में है, उसको पाँच लोग पिएंगे।
हम्म।
जब पाँच लोग पिएंगे उनके ऊपर उसका असर पड़ेगा। कल वो पाँच लोग जो उसमें डालेंगे ना, उसमें वो सिर्फ पानी नहीं, पानी मिक्स्ड विद दूध डालेंगे। और फिर वो जो तालाब का दूध का परसेंटेज है वो क्या हो जाएगा? और बढ़ेगा।
बढ़ते
फिर पाँच लोग फिर उसको पिएंगे, फिर पाँच लोग फिर उसमें डालेंगे, और धीरे धीरे वो तालाब पानी से हटकर पूरा दूध बन जाएगा।
दूध पर।
ये एक जना कौन बनेगा जो दूध डालेगा? अब अगर हम पाँच लोग एक घर में रहते हैं, हम कहते हैं गुस्सा करना नॉर्मल है, चिंता करना नॉर्मल है, तो हम सब उस तालाब में कौन सा पानी डाल रहे हैं? चिंता का, गुस्सा का। वो वातावरण हमारे घर का बन रहा है और फिर हम ही उसमें से पी रहे हैं, हम ही उस वातावरण में रहते हैं सारा दिन। तो डे बाय डे हमारी चिंता बढ़ती जाएगी। अब एक आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लें कि मैं इस घर में रहूँगा, एक बार भी गुस्सा नहीं करूँगा, मेरी थॉट्स में कोई एंजाइटी फियर नहीं होगा। तो आपने उस घर के तालाब के अंदर कौन सी वाइब्रेशन डालनी शुरू कर दी? पीस की।
शांति की, पॉजिटिविटी की। डालेगी एक आत्मा, लेकिन असर होगा पांचों के ऊपर।
क्या इस आदमी, एक आदमी के डालने से उस पानी में असर होगा और पीने के बाद उससे भी वही थॉट आएगी?
पानी से तो होगा, यह वी आर टॉकिंग जो वातावरण में आप फैला देंगे।
हम्म।
तालाब हमने कहा example it's physical. Now suppose there is no तालाब, इट्स ओनली दिस तालाब is of our vibration.
Five people in a house.
Vibration. पांच लोगों का मन घर का वातावरण बनाता है और घर का वातावरण पांच लोगों के मन पर असर करता है।
हम्म।
अगर एक मन ने सिर्फ आज उस घर के वातावरण में एक अलग वाइब्रेशन डालनी शुरू कर दी है, पांच लोगों के मन पर उसका असर होना शुरू होगा।
हम्म।
तो सपोज पांच लोग गुस्सा डालते हैं, आज एक ने शांति डालना शुरू किया, तो जो बाकी चार हैं उनका टेन परसेंट गुस्सा कम हो जाएगा, क्योंकि उनके ऊपर उस शांति का असर होगा। जब पांच लोगों का मन थोड़ा सा शांत हो जाएगा, वो पांच लोगों का असर घर पर पड़ेगा, तो घर के वायुमंडल की शांति क्या हो जाएगी, थोड़ी सी और बढ़ जाएगी। जब थोड़ी और बढ़ेगी, पांचों पर असर होगा, उनका मन और शांत होगा, घर का वायुमंडल और शांत हो जाएगा, एंड द घर will shift from anger to a peaceful house. This is how the world will shift from Kalyug to Satyug.
Beautiful.
It will shift, लेकिन शिफ्ट होने के लिए पूरे घर को नहीं बदलना है। शिफ्ट होने के लिए उस घर में सिर्फ एक आत्मा को बदलना है।
एक आदमी।
शिफ्ट होने के लिए एक ऑफिस में एक को बदलना है। अगर लीडर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन अपने अंदर एक शिफ्ट लाता है, रिपल इफेक्ट पूरी ऑर्गेनाइजेशन पर असर होना है।